Class third, exercise 5.2 math. Convert the following the into the paisa. Students, 1 rupees होता है, 1 आर होता है, उसमें 100 क्या होता है, पी होता है, 100 पैसा होता है। मान लीजिए 2 रुपीज है और पैसा कितना होगा, 200, 2 into multiply 100, 200। Okay, आप समझ में गए होंगे। इसी प्रकार आपको सारे क्वेश्चन करने हैं। देखिए पहला क्वेश्चन देखिए, सिक्स आर यानी आर आपका कितना है 6, और उसको कन्वर्ट किस में करना है, पैसा में। तो students six R into multiply 100, जब किसी भी 100 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 2 0 की 2 0 होगी, 1 इंटू सिक्स सिक्स। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 20, ये आपने 20 लिख लिया, आर है, किसमें चेंज करना है आपको, पैसे में। 20 into 100। Students zero count कर लें, 1 2 3, 3 0 लगा लो, लगा लिया, 2 1 जा 2, answer. Okay, next students, next note करें सेवन रुपीज एट्टी पैसा। तो सबसे पहले सेवन का करेंगे, सेवन इंटू हंड्रेड, हमने इस आर को किसमें चेंज करना है, पैसे में। तो कितना हो गया स्टूडेंट्स, सेवन हंड्रेड और प्लस कितना है हमारा एट्टी, तो सेवन हंड्रेड में एट्टी प्लस कर दिया, zero eight seven, seven hundred and eighty पैसा। स्टूडेंट क्लियर। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा डी, एट रुपीस और चालीस पैसा। तो एट रुपीस का कितना हो गया, एट हंड्रेड स्टूडेंट, और फोर्टी पैसा इसके अंदर ऐड कर लो, एट हंड्रेड एंड फोर्टी पैसा, एट हंड्रेड एंड फोर्टी पैसा। नेक्स्ट देखो ट्वेंटी सिक्स रुपीस, दोबारा राइट कर रहा हूं, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नब्बे यानी ट्वेंटी सिक्स रुपीज और नाइन्टी पैसा। तो ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड लिख लो क्योंकि हंड्रेड पैसा होता है, ऐड नाइन्टी, तो क्या आ गया? Twenty six ninety, twenty six ninety. Next खुद करोगे। नेक्स्ट उससे आगे देखिए R four, R four, R four को क्या करेंगे? इंटू हंड्रेड, क्या हो गया? Four hundred. नेक्स्ट है फोर्टी सिक्स, तो forty six hundred add fifty, four six five zero, four six five zero. Student यहां ध्यान ये देना है आपको, दोबारा क्लियर कर लें कि जो भी डिजिट ये पॉइंट के बाद दी होगी, जैसे ये डिजिट दी है, तो इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने से सीधा ही फाइव सिक्स दो जीरो लगा दें, बस हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा। अगर आप टू जीरो और ऐड कर देंगे ना जैसे, तो वो पैसे में बदल जाएगा। प्लस फिफ्टी, क्योंकि ये पहले से ही पैसा दे रखा है, फोर सिक्स फाइव जीरो। क्लियर? तो ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो आगे अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।